चलो बात करते हैं एसी काम कैसे करता है। देखो एसी जो है वो आपके कमरे की कूलिंग कैसे करता है, कंडीशनिंग कैसे करता है एयर की। इसको समझने के लिए एसी को हम दो हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं। एसी में जनरली दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है कंप्रेशन पार्ट, एक होता है एक्सपेंशन पार्ट। कंप्रेशन पार्ट जो होता है वो आउटडोर और एक्सपेंशन पार्ट जो होता है वो इंडोर। देखो जो स्प्लिट एसी होते हैं उसमें ये क्लियरली आप देख सकते हो एक्सपेंशन यूनिट और कंप्रेशन यूनिट। एक्सपेंशन यूनिट आपके कमरे के अंदर लगता है और कंप्रेशन यूनिट आउटडोर दीवार के साथ यहाँ आप छत पे लगाते हो। और जो विंडो एसी होता है उसमें ये दोनों इकट्ठे ही होते हैं, मगर कंप्रेशन यूनिट जो होता है बाहर की तरफ फेसिंग होता है और एक्सपेंशन यूनिट जो होता है वो रूम की तरफ होता है फेसिंग। ठीक है, अब ये काम कैसे करता है एसी? देखो एसी का प्रिंसिपल है काम करने का वो है कंप्रेशन और एक्सपेंशन ऑफ गैस। देखो जो गैस होती है, गैस जब एक्सपेंडेड फॉर्म में होती है, मींस गैस जब एक्सपेंडेड, जब उसके मॉलिक्यूल दूर दूर होते हैं तो उस गैस के मॉलिक्यूल्स में एनर्जी ज्यादा होती है, उनकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होती है। सपोज करो हम एक गैस लेते हैं एक चैम्बर में, ठीक है, अब यहाँ पे गैस के मॉलिक्यूल्स इस पूरे चैम्बर को फिल कर दिए हैं, ठीक है, ये हाई एनर्जी स्टेट में है इस वक्त, मतलब मैक्सिमम जितनी एनर्जी इनकी हो सकती है उतनी है, मीन्स इसमें काइनेटिक एनर्जी इन मॉलिक्यूल्स में सबसे ज्यादा है। ठीक है, अब देखो सपोज करो इसमें काइनेटिक एनर्जी हम ले लेते हैं हंड्रेड परसेंट, ठीक है, और ये फुली एक्सपेंडेड फॉर्म गैसेस है इस चैम्बर में। अब हम क्या करते हैं, इस गैसेस को पिस्टन की मदद से कंप्रेस करते हैं और कंप्रेस करते हैं और इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है, जो इसका ओरिजिनल वॉल्यूम है, उस ओरिजिनल वॉल्यूम से इसको काफी लो कर देते हैं। एक्सपेंडेड फॉर्म से इसको क्या कर देते हैं हम, कंप्रेस कर देते हैं, तभी इस यूनिट का नाम कंप्रेशन यूनिट है। तो पतला हो गया थोड़ा सा, ठीक है, इसको कंप्रेस कर लेंगे। सपोज करो हमने इतने तक इस मॉलिक्यूल गैसेस को कंप्रेस कर दिया। अब क्या हो गया, गैस मॉलिक्यूल्स इकट्ठे हो गए, कंप्रेस्ड हो गए, और जो इनकी एनर्जी है कंप्रेस्ड स्टेट में कम हो जाती है, कंप्रेस्ड स्टेट में एनर्जी कम हो जाएगी। सपोज करो ये हंड्रेड परसेंट था, यहाँ पे थर्टी परसेंट एनर्जी स्टेट में आ गई, और जो सेवेंटी परसेंट एनर्जी होगी वो लॉस हो जाएगी in the form of heat. तभी आप देखते हो कंप्रेशन यूनिट से हीट निकलती है। वो एक्चुअली क्या होता है, एक्सपेंडेड गैसेस को कंप्रेस्ड फॉर्म में लाता है, मींस हाई एनर्जी से लो एनर्जी स्टेट में लाता है, और जो एनर्जी एक्स्ट्रा एनर्जी जो होगी वो निकल जाएगी in the form of heat. तो कंप्रेशन यूनिट से आपको हीट निकलती हुई दिखेगी। ठीक है, तो कंप्रेशन यूनिट का मेन काम क्या है, हाई एनर्जी स्टेट से गैस को लो एनर्जी स्टेट में लाना, मतलब एक्सपेंडेड गैस को कंप्रेस्ड फॉर्म में लाना। ठीक है, फिर क्या करते हैं हम, इस कंप्रेस्ड गैस को पाइप्स के थ्रू, ट्यूब्स के थ्रू एक्सपेंशन यूनिट में ले जाते हैं।
देखो एक्सपेंशन यूनिट इंडोर यूनिट है। इधर क्या करते हैं, इस गैसेस को नॉर्मली एक्सपेंड करने दे देते हैं, जिस जितने ये ओरिजिनल फॉर्म में थी। अब ये दोबारा से गैस क्या कर जाएँगी, अपनी ओरिजिनल फॉर्म एक्सपेंडेड फॉर्म में आ गई। अब क्या हो गया, ये 30 परसेंट एनर्जी से दोबारा से किस फॉर्म में आ गई, 100 परसेंट एनर्जी में दोबारा से आ गई। जो भी इनकी काइनेटिक एनर्जी ओरिजिनली थी उसमें दोबारा से आ गई। अब ये 30 परसेंट से 100 परसेंट जाने के लिए इनको एनर्जी चाहिए होगी। वो एनर्जी कहाँ से आएगी इनके पास? वो एनर्जी ये आपके सराउंडिंग की लेती है, आपके रूम्स की एनर्जी लेती है। ये गैस दोबारा से 100 परसेंट आने के लिए क्या करती है, आपकी रूम की एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी अब्जॉर्ब करती है मॉलिक्यूल्स, और आपका रूम की एनर्जी क्या होती है ओवरऑल कम हो जाती है, काइनेटिक एनर्जी कम हो जाती है, और काइनेटिक एनर्जी कम होगी तो आपके रूम का टेम्परेचर लो हो जाता है। इस तरह से एसी काम करता है, गैस को कंप्रेस करता है, इंडोर यूनिट में लाएगा, उधर दोबारा से एक्सपेंड करवा देगा और आपका रूम ठंडा हो जाएगा। ठीक है, ओके।